हरे कृष्णा वेल्कम बेक टू माई चैनल आप सभी को राधास्टमी का बहुत-बहुत सुभकामना है बहुत-बहुत अभिनंदन यहां आप देख रहे हैं कि हमारे बड़े पापा का जो कृतन का टीम है यह सारा टीम मिलकर यह लोग जा रहे हैं मायापूर के लिए क्योंक मायापूर जा रहे हैं हम भी जाने वाले थे लेकिन हमें थोड़ा प्राब्लम है इसलिए हम नहीं जा पा रहे हैं लेकिन नेक्स टाइम हम और मिस नहीं करेंगे जरू जाएंगे तो यहां देखिए इनको टिफिन मिल चुका है जो बारा बज़े के बाद खाना है क्योंकि आज राधास्टमी है तो राधास्टमी का जो ब्रत होता है वो उपवास दिन बारा बज़े तक ही होता है तो सब लोग दिन बारा बज़े तक उपवास रहेंगे उसके बाद यह खा लेंगे यहां सब लोग जाते ही हमारा स्नान सब कॉंपलिट हो गया तो ममा ने कहाँ च इसे ताल बॉड़ा बनेगा तब तक हम गोपू को अभीशेक कर लेंगे. क्योंकि हमें 12 बजे के अंतर सब कुछ करना है, तो हमने यहां हो और जो जो ब्लू किलर का ड्रेस है, वाइटए के साथ ब्लू, यह ड्रेस आज हम गोपू को पहनाएंगे और उन्हें राधा सिंगार करेंगे तो ये दिखिए ये छोटे-छोटे फूलो से हमने राधा रानी के लिए माला बनाया है यहां हमने राधा रानी का मेकप कर लिया है उन्हें माला भी पैना दिया है अब हम उन्हें सिंगासन में बिठा देंगे ये मेकप वाला वीडियो ह अपने आपको अपलोड करके बता दिया है कि कैसे राधरानी को मेक अप करना है तो आप अपने राधरानी को जरूर मेक अप कीजिए अब हम उनके लिए और एक रेसिपी बना रहे हैं आज हमारा इन्वाइट भी है बड़े पापा के घर में तो हम फलका भोग लगाएंगे उसके बाद अपने बड़े पापा के घर जाएंगे तो यह हमने गोपू के लिए बना लिया है जो सारा भोग हम उन्हें लगाने वाले हैं अभी सुबै को तो यह बनके रडी है क्या हमने सारा भोग लगा दिया है गोपू को और अब ममा ने हमसे कहा कि आप बड़े पापा के घर जाओ हम अन्नका भोग गोपू को लगा देंगे इसलिए अन्नका भोग का जो वीडियो है वो हम नहीं बना पाए हम अपने बड़े पापा के घर चले गए उनके राधारानी के लिए लड़ू गोपाल जी के लिए हमने भोग बनाया था वो भोग लेकर हम जाएंगे अपने बड़े पापा के घर क्योंकि आज बड़े पापा भी नहीं है वो भी मायापूर गया है तो इसलिए हमने सुचा कि हम खुदी जाकर वहां भोग लगा द हमने बनाया था यह और यह फूल दोनों ही हम लेकर जा रहे हैं अपने बड़े पापा के घर यह देखिए हम अपने बड़े पापा के घर पर आ गया है हमारे बड़े पापा के पास दो राधा क्रिशन जी का स्री बिग्रह है और यहां लड़ू गोपाल जी का बिग्रह भ भावी है वो अभी भोग बना रही है जो हम दोफेर को राधा रानी को समर्पित करेंगे अन्न का भोग तो ये हमारे बड़े पापा का मंदिर हमें कॉमेंट में कहा गया था कि दिदी अगर हो सके तो आप अपने बड़े पापा का मंदिर भी हमें दिखाना इसलिए हमने मंदिर को इतने अच्छे से वीडियो सूट किया बस आप लोगों को दिखाने के लिए तो यह दिखिए तो चलिए हम लटू को पाल जी को भोग लगा देते हैं अब क्यूंकि बारा बजे के अंदर ही हमें भोग लगाना है तो यहां बहुत कुछ रेसिपी हमारी भावी ने बनाया है सुबह से अब इसे हम भोग में लगा देंगे तो यह भावी सब ठीक ठाक कर रही है भोग का जो भी है हमारे घर पे तो ममा ने कहा कि हम भोग लगा देंगे आपको इन्वाइट किया गया है तो आप जाइए इसलिए हम आज यहां आ गए और हमारे गोपु सुना को ममा भोग लगा देगी तो यहां भोग रेटी होते ही हम भोग लगा देंगे राधा रानी को लड़ु को पाल जी को सबको भोग लगा देंगे तो यहां हमने भोग लगा दिया है भोग लगाने के बाद हम मंतरजाप कर लेंगे दिया अगर बती भी जला लेंगे और उसके बाद 20 मिनट के लिए हम भगवान जी का जो दूआर है वो बंद कर देंगे यहां दिया अगर्बती भी जला लिया है तो चलिए हम दुआर बंद कर देते हैं यहां भोग लगाना कॉंप्लीट हो गया है तो अब मंदीर को खोल दिया हमारे भावी ने तो चलिए, अब हम भी प्रणाम करके प्रसाद सेवा कर लेंगे, यहां भोग लगाना कॉम्पलीट हो गया है, अब हम भी प्रसाद सेवा कर लेंगे, प्रसाद सेवा करने के बाद ही हम अपने घर जाएंगे, क्योंकि घर जाने के बाद फिर राधारानी को केक भी खिलाना है तो यहां हमने प्रसाद भी सिवा कर लिया अब हम जा रहे हैं घर तो देखिए यहां राधारानी के लिए हमने केक लाया है हमारे गोपू रूपी राधारानी के लिए यहां हमने उनके लिए बिस्कुट लाया है और चलिए हम उन्हें केक भी खिला देते हैं जन्मास्टमी के दिन हमने अपने गोपू के लिए क्रीम केक लाया था तो आज हमने सोचा चलो राधारानी को कुछ अलग खिलाते हैं ताकि राधारानी को और भी अच्छा लगे तो इसलिए हमने जानू से आज कहा था कि ये केक लाने के लिए तो चलिए हम इसी केक से राध तो राधारानी ने अन्नका भोग सेवा कर लिया है अब राधारानी का जो अनुष्ठान होता है वो दिन में ही होता है इसलिए हमने राधारानी को दिन में ही केक खिला दिया जो हमने उनके लिए लाया था ये केक सेवा भी हमने उने करा दिया हैपी बर्डे गोपु रूपी राधारानी हमारी प्यारी सोना तो यहां हमने राधारानी को केक खिला दिया उनका हैपी बर्डे भी मना लिया तो चलिए हम धुरा कृत्तन कर लेते हैं क्योंकि राधास्टमी का अनुष्टान दिन में होता है तो हमने सब को दिन में ही बलाय है ऐसे ही बहुत ही सिंपल प्रॉसेस में हम कृत्तन के साथ अपना राधास्टमी का महा उत्सब समाप्त करेंगे हैपी राधास्टमी ओल अफ यू हमारा राधास्टमी का महा उत्सब आपको कैसा लगा प्लीज हमें कॉमेंट में जरूर बताईए और आपने कैसे राधास्टमी मनाया ये भी हमें जरूर कॉमेंट में बताईए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें थेंक यू फो वाचिंग, हरे कृष्णा, राधे राधे